दोस्तों, FINALSOLUTION यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है।
दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि जब किसी औरत को या लड़की को कोई मर्द या लड़का पसंद आता है तो उस औरत का व्यवहार, उसके बातचीत में क्या बदलाव आते हैं, उसी के बारे में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, कौन-कौन सी है वो बातें जानने के लिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, जब किसी औरत को या लड़की को जब कोई मर्द या लड़का पसंद आता है तो उस औरत का व्यवहार उस मर्द के प्रति बदल जाता है। औरत हो या लड़की, किसी मर्द को पसंद करती है तो वह कभी भी अपने मुंह से उस लड़के या उस मर्द को कभी नहीं बोल पाती कि मैं तुमसे प्यार करती हूँ, क्योंकि औरतों को अपनी भी कुछ मजबूरियाँ होती है। उनका हमारे समाज में एक दायरा होता है जिसे वह कभी भी तोड़कर हमारे सामने नहीं आ सकती। लेकिन औरतें अपनी मन की इच्छाओं को भी कभी दबाकर भी नहीं रख सकती। इसलिए औरतें अपनी इन इच्छाओं को जाहिर करने के लिए या किसी को बताने के लिए अपने व्यवहार में बदलाव लाने लगती है। इसी दौरान औरत कुछ ऐसी हरकतें करती है या फिर बातें कहती है जिसे देखकर या सुनकर हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वह औरत या लड़की हमें बेहद ही पसंद करने लगी है। और फिर वह लड़की या वह औरत यही चाहती है कि आप उनके साथ उनके इशारों को समझकर आगे बढ़कर पहल करो। लेकिन दोस्तों, हम में से ज़्यादातर मर्दों को या लड़कों को यह इशारे पहल पल्ले ही नहीं पड़ती, यानी कि समझ में नहीं आती। और जो इन इशारों को समझ जाते हैं उनकी तो लॉटरी ही लग जाती है। तो चलिए दोस्तों, जान लेते हैं कि वह कौन-कौन से इशारे या हरकतें हैं, या यूँ कहे कि इशारे हैं जिसे देखकर आप समझ सकते हो कि कोई भी लड़की या औरत आपको पसंद करने लगी है। नंबर एक, दोस्तों, औरतों का वो पहला इशारा जब वो आपको पसंद करने लगती है या फिर आपको चाहने लगती है तो वह खुद ब खुद होकर आपसे बात करना शुरू कर देती है और आपको देखते ही उनके चेहरे पर एक अलग ही मुस्कुराहट देखने को मिलेगी और वह आपको ऐसा कुछ बोलेगी जिसे सुनकर आप समझ जाओगे कि वह लड़की या औरत आपको पसंद करने लगी है। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि वह चाहती है कि ऐसे वक्त पर आप उनसे हमेशा ही बात करते रहो, आपका साथ उन्हें अच्छा लगने लगता है और वह हमें आपसे जब भी बात करेगी वह आपके नज़रों से नज़रें मिलाकर बात करेगी और इसी दौरान आप उनके नज़रों में आपके लिए वो शर्म और वह चाहत देख सकते हो जो आप इतने दिनों से देखना चाहते थे। अगर ऐसी हरकतें आपके साथ बार-बार होने लगे या आपको बार-बार देखने को मिले तो दोस्तों समझ जाइए कि वह लड़की या औरत आप में दिलचस्पी लेने लगी है। नंबर दो, अगर कोई लड़की या shadishuda aurat आप में इंटरेस्टेड है, वह आपसे हमेशा एक ही सवाल पूछेगी। वो यह जानना चाहेगी कि आपके जीवन में और कोई लड़की या कोई औरत तो नहीं है, या फिर आप किसी लड़की या फिर औरत को पसंद तो नहीं करते। दोस्तों, लड़कियां या फिर औरतें आपसे वह सवाल पूछकर यह एहसास करवाना चाहती है कि अगर आपके जीवन में कोई और है या नहीं है तो वह आपके जीवन में आना चाहेगी। इसीलिए वह आपसे हमेशा यही सवाल करेगी कि और आपको हमेशा यही जताएगी कि वह आपको बहुत ज़्यादा पसंद करती है। नंबर तीन, दोस्तों ये तीसरी बात बहुत ही दिलचस्प है। किसी भी shadishuda aurat को डबल मीनिंग बातें करना बहुत ज़्यादा पसंद आती है। हालांकि वह अपने जीवन में हर किसी से डबल मीनिंग बातें नहीं कर पाती और वह इशारा है, यह इशारा है दोस्तों कि आपको कंफर्म हो जाएगा कि वह औरत आपके लिए कुछ भी करने को तैयार है। अगर ऐसी बातें आपके साथ हो तो आप समझ जाइएगा कि वह औरत आपके साथ रिलेशन शेयर करना चाहती है। उनकी इस डबल मीनिंग बातों का यह मतलब है कि वह आपको सिग्नल दे रही है। दोस्तों, एक ख़ास बात आपसे शेयर करना चाहूँगा कि किसी भी औरत को जल्दबाजी पसंद नहीं होती है। उन्हें हर काम तसल्ली के साथ और मज़े लेकर करने की आदत होती है। इसलिए दोस्तों, आप उनके साथ कभी भी जल्दबाजी में कोई भी काम मत करिएगा।
तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर आप ऐसे ही वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बाकी सब वीडियो देख लीजिए अगर आप किसी औरत को पटाना चाहते हो तो। चलिए दोस्तों, मिलते हैं हमारे अगली वीडियो में।